आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी नवरात्री स्पेशल कन्या पूजन के लिए चाना, पूड़ी और हल्वा की रेसिपी तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं काला चना बनाने के लिए मैंने लिया है एक कप काला चना जिसको मैंने अच्छे से दूल करके रात पर पानी में फिको दिया था अगर आप चाहें तो इसे पांचे गंड़ी के लिए भी फिको सकते हैं अब मैं इन चनों को प्रेशर कुकर में डाल दोगी इसमें आड़ करोंगी तीन से चार कप पाणी एक टीस्पून नमक और इसे चार से पाँच विसल आने तक लो मीडियम फ्रेम पर अच्छे से पका लोगी अब हमारे चने अच्छे से बॉइल हो चुके हैं यह देखिए कितने अच्छे से यह बॉइल हो गए हैं चलिए अब चने के मसाली की तैयारी कर लेते हैं इसमें मैंने डाला है दू छोटी चमच धनिया पाउडर एक छोटी चमच लाल मिर्च का पाउडर एक छोटी चमच काली मिर्च का पाउडर दो छोटी चमच अमचूर पाउडर इन सबी चीजों को थोड़ा सा पानी डाल कर मिला ले ऐसा करने से हमारा मसाला तेल में चलता नहीं है अगर हम तेल में डिरेक्ली मसाला डाल देंगे तो हमारा मसाला चल सकता है अब मैंने कड़ाई में एक बड़ा चमश तेल का ले लिया है इसे मैंने आड़ किया है दू छोटी चामच जीरा, थोड़े से अद्रक के कटे हुए टुकड़े, दो से तीन हरी मिर्च, इन सबी चीजों को एक मिनिट के लिए तेल में अच्छे से पूल ले, अब मैं इसमें आड़ कर रही हूँ, मसाले का पीस जो हमने रेडी करके रखा मसालो को आपको दो से तीन मिर्ट के लिए अच्छे से बुणना है, दो से तीन मिर्ट खुनने के बाद आप देखेंगे कि मसालो में से ओल निकलने लग गया है, अब मैं इसमें आड़ करूंगे उबले हुए काले चने, जिसमें मैंने एक बड़ा चमच पानी का भी नमक, ध्यान रखें कि आपने नमक उबालते समय में भी डाला था, आप इसको ढख करके अच्छे से पांच मिनिट के लिए पका लें, पांच मिनिट बाद आप देखेंगे कि आपके चने अच्छे से ट्राइ हो गए है, पानी बिल्कुल ही सूप गया है, अब मैं इसमें आड करूँगी कटा हुआ धन्या, यही देखिए प्रिंग्स हमारे चरपटे और स्वाधिश चने बनके तयार है, चलिए अब सूजी का हलवा बना लेते हैं, इसके लिए मैंने कढ़ाई में आधा कप देशी गी का लिया है, जिसमें मैं आड कर रही हूँ, दो चमज किश किशमिश को आप देशी गी में भूल ले, इसमें मैं आड कर रही हूँ, आधा कब सूजी का, सूजी को आप लगातार चलाते हुए, अच्छे से गोल्डन होने तक भूल ले, इसको आपको लो मीडियम फ्लेम पे भूलना है, इसे भूलने में मुझे कम से कम 3-4 मिनिट हो गया है, अब मैं इसमें आड कर रही हूँ, फिसी हुई चीनी, अगर आप चाहिए तो साबु चीनी भी आड कर सकते हैं, अब मैंने इसमें कर्यब धीर कब पानी आड किया है, अब मैं यहाँ पर आप से एक छोटी सी टिप शेयर करूंगी, आप पानी आड करने के बाद हलवे को बिल्कुल भी नहीं हिलाएं उसे ठक करके लो मीडियम फ्लेम पर एक से दो मिनिट के लिए कुक कर ले दो मिनिट बाद आप देखेंगे कि हलवा अच्छे से पख गया है हलवे को और स्वादिश्ट बनाने के लिए आप उसे एक मिनिट के लिए low-medium frame पर अच्छे से भून ले अब मैं इसमें आड़ कर रही हूँ एक छोटी चमच इलाइची पाउडर कुछ कटे हुए बादाम इन सबी चीजों को अच्छे से mix कर ले और ये देखिए हमारा दानेदार हलवा बन के तैयार है चलिए फ्रेंग्स अब पूरी बना लेते हैं मैंने यहाँ पर लिया है एक कप के हुखा आटा अगर आप चाहें तो नमक और अजवाइन भी आड़ कर सकते हैं थोड़ा थोड़ा पाने डाल कर आपको इसका एक टाइट डो तैयार कर लेना है यह देखिए फ्रेंग्स हमारा डो भी बन के तैयार हो गया है अब हम इसे 15 मिनिट के लिए धक कर छोड़ देंगे अब आपको आटे के छोटे छोटे टुकडे काट लेने हैं हमने हाँ पर आटे की लोई को तेल लगा करके बिला है अगर आप चाहिए तो सुखा आटा भी इसके उपर टेस्ट कर सकते हैं आपको इसको बहुत जादा पतला नहीं रोल करना है तेल को अच्छे से गरम कर लेना है ध्यान रखें कि तेल बहुत अच्छे से गरब होना चाहिए तब ये उसमें पूरी डालें ये देखिए फ्रेंज हमारी पूरी बनके तयार हो गई है तोनों साइट से पूरी को अच्छे से सीख लें प्रेंज आप भी ये प्रशाद मातारानी को बना करके चड़ाएं और मुझे कमेंट सेक्षिन बे बताएं कि आपको ये रेसेपी कैसी लगी अगर आपको मेरे रेसेपी पसंद आई हो तो मेरे चानल को सब्सक्राइब करें इस वीडियो को लाइक एंड शेर करें थैंक ये वर वाचिंग